दोस्तों, गैलिलियो गैलिली को फादर ओफ अब्जवेशनल एस्ट्रोनॉमी फादर ओफ मॉर्डन फिजिक्स फादर ओफ साइंटिफिक मेथड और फादर ओफ मॉर्डन साइंस कहा जाता है लेकिन उन्हें ये सभी सम्मान अपनी मौत के बाद मिले उनकी जादातर डिस्कवरीज चर्च के खिलाफ होने की वज़े से उन्हें जिन्दगी भर संगर्श करना पड़ा लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने अपना काम जारी रखा आज की इस वीडियो में हम इसी महन एस्ट्रोनॉमर की बारे में जानेंगे जिन्होंने साइन्टिफिक रिसर्च द्वारा चीजों को साबित करने की निव रखी दोस्तों इस कहानी की शुरॉत होती है 15 February 1564 से जब इटली में गैलिलियों का जन्म हुआ उन दिनों स्कूल्स काफी कम थे और उनके फैमिली की फाइनिशल कंडिशन भी ठीक नहीं थी यर 1575 से लेकर यर 1578 तक उन्होंने थोड़ी बहुत एजुकेशन ली यर 1580 में उन्होंने युनिवर्सिटी ओफ पिसा में मेडिकल डिगरी के लिए प्रवेश लिया एक दिन जब गैलिलियो चर्च में बैठे थे तब उन्होंने देखा कि वहां के जूमर में मौझूद सभी कैंडल्स के फ्लेम का टाइम पिरेड सेम था उन्होंने काफी समय उन फ्लेम्स को देखते हुए बिताया चर्च से घर आने के बाद उन्होंने दो सिमिलर पेंडूलम्स को अलग-अलग डिस्प्लेस किया और यहां भी उन्हें सेम टाइम पिरेड मिला इस चीज ने गैलिलियो को काफी फैसिनेट किया और उन्होंने अपनी मेडिकल पढ़ाई को छोड़कर मैथमेटिक्स और फिजिक्स की पढ़ाई शुरू की गैलिलियो ने शुरुवाती दिनों में ही थर्मोस्कोप और थर्मोमीटर को इन्वेंट किया येर 1591 में गैलिलियो के पिता की मौत हुई और उनकी फाइनेशल प्रॉब्लम्स बढ़ने लगी गैलिलियो ने पढ़ाने का काम शुरू किया और अपनी रिसर्च जारी रखी उन दिनों टेलिसकोप का आविश्कार हुआ था लेकिन वो टेलिसकोप्स जादा मैगनिफिकेशन नहीं दे पाते थे गैलिलियो ने खुद से टेलिसकोप्स बनाना शुरू किया और वो देर राब तक आसमान को देखते रहते गैलिलियो ने टेलिसकोप्स बना कर बेचना भी शुरू किया एक दिन उन्होंने देखा कि जुपिटर के आसपास तीन अबजेक्ट्स लगातार मंडरा रहे हैं कई दिनों तक observations करने के बाद उन्हें पता चला कि ये सभी जुपिटर के satellites हैं जो जुपिटर को orbit कर रहे हैं ये discovery काफी remarkable थी क्योंकि तब लोगों का ये मानना था कि Earth युनिवर्स का center है और सभी celestial objects सिफ अर्थ को orbit करते हैं लेकिन गैलियों ने कुछ अलग ही discover किया इसके बाद उन्होंने कई दिनों तक Sun और Venus को observe किया और पता लगाया कि Earth और सभी planets दरसल Sun को orbit करते हैं गैलियों की ये discovery चर्च के खिलाफ थी चर्च ने गैलियों के heliocentrism का विरोध किया लेकिन गैलियों अपनी theory पर अड़े रहे उन दिनों चर्च की खिलाफ जाना जुर्म था क्यूंकि लोग scientific research से ज़ादा religious scriptures पर भरोसा करते थे गैलियों के सभी writings को ban करने के बाद उन्हें house arrest में रखा गया अब गैलियों ने astronomy को छोड़ कर physics की तरफ ध्यान दिया house arrest के दौरान गैलियों ने physics और mathematics में important contributions किये 8 January 1642 को गैलियों की मौत हुई उनकी मौत के कुछ सालों बाद उनकी theories के proofs मिलने लगे और लोगों ने गैलियों की theories पर ध्यान देना शुरू किया यर 17-18 में उनके writings पर लगाए बैन को हटाया गया और कई discoveries लोगों के सामने आई गैलियों शायद पहले इसे व्यक्ति थे जिन्होंने blind faith की बजाए scientific research पर भरोसा किया Stephen Hawking और Albert Einstein दोनों के मुताबिक International Year of Astronomy गोशित किया गया दोस्तों गैलियों की तरह ही हो सकता है कि हम भी सही काम कर रहे हों लेकिन लोग हमारे काम पर विश्वास ना करें ऐसे में जरूरी है कि हम अपने काम को जारी रखे आज या तो कल लोग हमारे काम की एहमियत को जरूर जानेंगे कन्विंशनल सोसाइटी के खिलाफ जाकर अपनी डिस्कवरी से मॉडरन साइंस की नीव रखने वाले गैलियों गैलियली को मेरा सालाम